उत्तर कोरिया को सबक सिखाने के लिए अमेरिका और चीन ने एक दूसरे से हाथ मिलाया था, लेकिन किम जोंग को सुधारने की बजाय ये दोनों देश ही आपस में भिड़ गए। जहां अमेरिका चीन पर उत्तर कोरिया का साथ देने का आरोप लगाकर प्रतिबंध लगाता है, तो वहीं चीन भी आरोपों को खारिज कर अंजाम भुगतने की चेतावनी देने से नहीं चूकता।
उत्तर कोरिया पर जब चीन ने अमेरिका का साथ नहीं दिया तो गुस्साए अमेरिका ने चीन की 16 कंपनियों पर प्रतिबंध लगा दिया, जिससे चीन बुरी तरह बौखला उठा है और उसने अमेरिका को चेतावनी दे डाली है। चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स में लिखा है कि अगर अमेरिका प्रतिबंध नहीं हटाता तो वो अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहे। ग्लोबल टाइम्स ने लिखा कि चीनी कंपनियों पर लगाए गए प्रतिबंधों को चीन कभी स्वीकार नहीं करेगा। अमेरिका के उत्तर कोरिया का साथ देने के आरोपों को खारिज करते हुए ग्लोबल टाइम्स में लिखा गया कि उत्तर कोरिया को लेकर चीन पूरी गंभीरता से यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के नियमों का पालन कर रहा है। वह उत्तर कोरिया को कोयला, लोहा और अन्य सामानों की आपूर्ति पर रोक लगाएगा। अगर कोई भी चीनी कंपनी इन नियमों का पालन नहीं करती है तो उन्हें चीनी कानून के तहत सजा दी जाएगी। अमेरिका को धमकी देते हुए ग्लोबल टाइम्स ने लिखा कि अगर इन प्रतिबंधों से अमेरिका को यह लगता है कि वह चीन पर दबाव बना लेगा तो वह भ्रम में है। चीन अमेरिका के खिलाफ वह हर कदम उठा सकता है जो वो चाहता है। अच्छा है कि अमेरिका अपने गिरेबां में झांके। आपको बता दें कि अमेरिका ने उत्तर कोरिया के परमाणु कार्यक्रम में सहयोग करने का आरोप लगाते हुए रूस और चीन की 16 कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया है। यह साल में दूसरी बार है जब अमेरिका ने चीनी कंपनियों और लोगों पर इस तरह का प्रतिबंध लगाया है। इससे पहले जून में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों के चलते बैंक ऑफ डैनडॉक को ब्लैकलिस्ट कर दिया गया था। DB Live की रिपोर्ट।